अब हम देखते हैं कि count plot क्या होता है और किस तरीके से बनता है। स्क्रीन में आपके सामने शेयर करता हूँ and then it will be easier for us to understand. यहाँ पे यही डेटा है हमारे पास, ठीक है। अब मैंने क्या करना है, count plot बनाना है। सो count plot, बल्कि इसके लिए मैं फाइल ही अलग से कर लेता हूँ। यहाँ पे इसको मैं सेव कर लेता हूँ, ये वाली तीन चीज़ें मैं कॉपी कर लेता हूँ एंड इसको बंद, यहाँ से ये भी बंद, यहाँ से नया script and control S zero three underscore count plot, ये हमारे पास सेव हो गया। यहाँ पे स्टार्टिंग वाली दो कमांड्स मैंने लिख दी क्योंकि हमें ये दोनों चाहिए, डेटा और बाकी चीज़ें। ऑफ कोर्स डेटा पहले भी था but we need to rerun that. अब हम बनाते हैं count plot, count plot in ggplto2। इसका सिंपल तरीका ये होता है कि आप अपना डेटा कोई भी लें और उस डेटा के बेस पे आप अपना count plot बना सकते हैं। जैसे, अम, अच्छा चलो इसने दिया है हमारे पास कि आप जियोम बार कर सकते हैं और एक्स एक्सिस पे कर सकते हैं, but I will create my own plot here. तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ से जी जी प्लॉट हमने पहले लिखा, सॉरी इसके इसको मैं ज़रा रोक लूँ थोड़ा सा, टूल में जाके ग्लोबल ऑप्शंस में जाके को पायलट में जाके इनेबल को पायलट को मैं डिसेबल कर देता हूँ जस्ट फॉर द सेक, क्योंकि ये मुझे ज़रा डिस्टर्ब कर रही है। सो जी जी प्लॉट मैंने लिखा यहाँ पे। यहाँ पे हम पहले देंगे डेटा, आपको भी पता है data is equal to D F, data दे दिया। एस्थेटिक आएंगी, फिर एस्थेटिक्स के अंदर आप एक्स देंगे, सिर्फ x is equal to, से फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे कर देता हूँ, किस चीज़ का count plot बने, क्रॉप टाइप का बना लेते हैं, क्रॉप डॉट टाइप, ठीक है। अब ये जो हमने काम यहाँ पे किया क्रॉप टाइप का प्लस जियोम बार, ठीक है, और इसको रन करके देखते हैं एंड ये हमारे पास एक ही जियोम बार आई है because we didn't say anything like identity और समथिंग। और ऑफ कोर्स अगर आपको यहाँ पे, मैं बल्कि इसी एक वेबसाइट पे जाता हूँ दोबारा से, यहाँ पे सर्च में आप लिख दें count plot एंड, uh, ये आपके पास इस तरीके से ओपन हो जाएगा and here you can see कि किस तरीके से आपका जो है वो, uh, count plot बन सकते हैं एंड आप किस तरीके से उसको समराइज भी कर सकते हैं, समथिंग लाइक दिस, ठीक है। सो यहाँ पे आपके पास एस्थेटिक आ जाएंगे, एक्स दे दिए, वाई देना वाई दे दें और उसके अंदर भी आप चीज़ों को सेट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे stats is equal to identity दे दूंगा, stats is equal to identity. Let's see, ये हमारे पास एरर आ रही है, stat is equal to identity in geom bar, all aesthetics have length one but the data has six fifty rows. Let's see, हमारे पास यहाँ पे क्रॉप टाइप ऐसे कर लेते हैं। अगेन हमारे पास geom bar requires the following missing character. Of course हमें वाई भी यहाँ पे देना है, तो मैं यहाँ पे कर लेता हूँ से फॉर एग्जांपल।
Y is equal to D F dollar sign, let's see, मैं यहाँ पे क्रॉप टाइप को दोबारा लेके आता हूँ जस्ट फॉर द सेक देखने के लिए कि क्या होता है। सो हमारे पास ये इस तरीके से आ गया, but still we need something, और क्रॉप टाइप के बजाय हम यहाँ पे से फॉर एग्जांपल स्टडी आईडी कर लेते हैं, एंड here we go. ठीक है, अब आप देखें कि हमारे पास यहाँ पे जो स्टडी आईडी है उसकी बेस पे ये प्लॉट तो बन गया है, but still it doesn't make any sense for us. क्यों? क्योंकि काउंट नंबर नहीं आ रहा है यहाँ पे लेफ्ट साइड पे, क्रॉप टाइप आ रहा है, वी नो कि ग्रासेस पे ज़्यादा काम हुआ है, वी नो कि बाकियों पे कम हुआ है, but we don't have the count here. ऐसे ही है, can you see that? So इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, हमें काउंट फाइंड आउट करना होता है, और काउंट के लिए अगर आप गौर करें यहाँ पे हमारे पास ggplto2 है, वाई पे हमारे पास काउंट होना चाहिए, और यहाँ पे अगर गौर करें we should have a kind of count here, ये चेक करें, ठीक है। सो हमें काउंट को फाइंड आउट करना है। अब इस वाले जो कोड है मैं इसको इम्प्लीमेंट करूंगा एंड यू विल सी कि ये किस तरीके से हमें काउंट देगा, and then we will create a plot simply. So यहाँ पे मैं कंट्रोल शिफ्ट वन करता हूँ, इसको पेस्ट करता हूँ। हमारे पास डी एफ मौजूद है ऑलरेडी, ठीक है, तो हमें ये करने की ज़रूरत नहीं है। डी एफ के अंदर मैं इसको ऐसे यहाँ से रिमूव करता हूँ, ठीक है। अब हमारे पास क्या है कि हमने यहाँ पे डी एफ के अंदर चेंजेस लानी है, और हमारे पास कलर जो है उसके अंदर जे एंड डी उन्होंने फिल्टर किया था। अगर आप गौर करें इस डेटा सेट पे तो हमारे पास ये वाला डेटा सेट था, कट कलर एंड काउंट, उसकी बेस पे आ रहा था, ठीक है, कट कलर एंड काउंट, ये तीन इसके कॉलम थे। हमारे पास जो है वो क्रॉप टाइप है, क्रॉप टाइप की बेस पे हम काम कर सकते हैं कि किस तरीके से हमने क्रॉप टाइप करना है। सो, अगर आप डेटा को फिल्टर करना चाहें गो फॉर इट, लेकिन हम नहीं करना चाहते। So what we can do is we can keep it like this, और यहाँ पे ग्रुप भी नहीं करने की ज़रूरत। So we can summarise count is equal to N, या हम बल्कि ग्रुप करते हैं सिर्फ एक की बेस पे, ग्रुप बाय, यहाँ पे हम दे देते हैं crop dot type, let's see crop dot type, and हम इसको चला के देखते हैं। ये हमारे पास आ गया जी क्रॉप टाइप का काउंट, सिंपल, जो हमने पहले किया था काउंट की कमांड से भी आ सकता है एंड ऐसे भी आ सकता है। अब अगर आप गौर करें क्रॉप टाइप और उसका काउंट तो हमारे पास आ गया, but we need to create a bar plot out of it. इसका मतलब एक्स पे क्रॉप टाइप रख लेंगे, वाई पे काउंट्स रख लेंगे, तो हमारा बार प्लॉट काउंट वाला बन गया, सिंपल, ठीक है। अब मैं आपको इसको समझाता हूँ। ये मैंने इसी के आगे कंट्रोल शिफ्ट एम दबाया, इसके नीचे आगे। अब हमने क्या करना है, जी जी प्लॉट, जी जी प्लॉट, और इसके अंदर हम सिंपली एक्स और वाई दे देंगे एस्थेटिक के साथ, ठीक है। डेटा पीछे से चल रहा है, एस्थेटिक के अंदर एक्स जो है हमारे पास इज इक्वल टू, बल्कि यहाँ पे मैं कर देता हूँ क्रॉप डॉट टाइप कॉमा, यहाँ पे कर देता हूँ नीचे जो उसका नाम था काउंट का, counts, let's see counts and plus geom.
bar stat is equal to identity. Hopefully it will work, otherwise we will see कि क्या मसला है। And here you go, simple आपका count plot बन गया, ठीक है। एंड ये count plot आपने देखा था कि हमने जब डिफरेंट लाइब्रेरीज को यूज़ करके बनाया था, ऐसे बन रहा था। And when you have to code, you have to look into it deeply. इसका फ़ायदा क्या है? इसका फ़ायदा बड़ा ही कमाल है। जब आप खुद से प्लॉटिंग कर रहे होते हैं ना, then you can change many things inside. Crop type और काउंट्स के आप लेबल्स भी चेंज कर सकते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे प्लस लगा के नीचे आता हूँ, मैं यहाँ पे लिखता हूँ जियोम और बल्कि labs label and geom title लिख के देखते हैं, जियोम टाइटल, और यहाँ पे मैं देखता हूँ, uh, count plot of crop type, see aesthetic and da, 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 da. Mapping must be created by aesthetic. Okay, crop type count, ah geom title नहीं होना, ये बेसिकली टाइटल होगा। लेट्स सी, हम्म, मैं जस्ट चेक कर लूँ पहले कि ये वही चीज़ चलती है कि नहीं चलती। No, it's not showing up. Okay, so what we need to do is we can go another way around, ggplot control enter, ये आ गई हेल्प हमारे पास। कंट्रोल सिक्स पे जाता हूँ हेल्प पे, and here we can see कि हम किस तरीके से हर एक चीज़ को कमांड दे सकते हैं। सो, मैं थोड़ा सा नीचे जाता हूँ, we have aesthetic, colour, sample, geom point, point, mean, data mean हो गया, कलर हमने दे दिए, that's good. They didn't write anything here. So हम क्या करते हैं, एक और काम कर लेते हैं, ggplto2 titles and labels. जैसे आप ये लिखेंगे you will see something like this, and यहाँ से आप इजीली लेबल्स वगैरह चेंज कर पाएंगे। लेट्स सी। सो ये हमने प्लॉट बना लिया, इसके बाद भी आप चेंज कर सकते हैं समथिंग लाइक दिस, और X lab and Y lab भी दे सकते हैं। So I will do X lab and Y lab and then we will see कि ये काम करता है कि नहीं करता। सो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, यहाँ पे आना है, आई थिंक सो कॉमा आना है, लेट मी सी, या प्लस आना है।
प्लस, ओके प्लस यहाँ पे लिखता हूँ जी not you, X lab, X lab, और इसके अंदर सेम उसी तरीके से हम दे देते हैं crop type. Now it's changing here. यहाँ पे आपको देखें crop type, crop dot type की बजाय ये वाला हो गया, पहले ये था यहाँ पे, एंड काउंट भी हम दे सकते हैं। मैं इसको थोड़ा सा जूम इन करता हूँ, you will see crop type ऐसे आ गया। काउंट्स को हम नंबर ऑफ स्टडीज़ कह सकते हैं, ठीक है। प्लस वाई लेबल्स, वाई लैब, इसके अंदर मैं कर देता हूँ नंबर ऑफ स्टडीज़ या ऑब्जर्वेशंस, ऑब्जर्वेशंस सही रहेगा। Enter and here you go, ये आपका प्लॉट बन गया, ठीक है। और अगर आप इसी प्लॉट को कलर भी करना चाहें तो यहीं पे आप टाइप के बाद एस्थेटिक के अंदर C O L O R colour is equal to, यहाँ पे आप क्रॉप डॉट टाइप की बेस पे भी कलर कर सकते हैं। Let's see and here you have, ठीक है। अब आपने देखा कलर जो है जी जी प्लॉट में आउटलाइन को शो करता है, but we need fill, so instead of colour you can write fill, simple, and here you go, ठीक है। अब आप मैनुअल स्केल पे इनके कलर्स भी चेंज कर सकते हैं। ऑफ कोर्स ये थोड़े से लाइट कलर्स हैं तो आप इनको चेंज भी कर सकते हैं। वो कैसे करना है, आप यहाँ पे प्लस करके theme is equal to theme classic कर लें एंड इसको रन करें। लेट्स सी, कलर्स हमारे पास वही हैं but X and Y axis आ गए। And then you can also change the colour palette, ठीक है। अब उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, you need to look into the data again. यहाँ पे चेक करें इसने क्या किया, जियोम बॉक्स प्लॉट बनाया, फिल कर दिया डोज के साथ और कोई कलर पैलेट नहीं दी, ठीक है। एंड यू कैन सी कि हमारे पास यहाँ पे काफ़ी और भी पैरामीटर्स हैं, मैं उनके बारे में अभी डिस्कस नहीं करने वाला। I just wanted to see how to change colours. अब इसके लिए how to change colours in ggplot2 with colour palettes, देखिएगा। अब यहाँ पे ये मेरे पास यहाँ पे आएगा कि आप मैनुअली भी कलर चेंज कर सकते हैं और पैलेट के साथ भी, ठीक है। कैसे करने हैं पैलेट के साथ वो हम देखेंगे और मैनुअली कैसे करने हैं वो देखेंगे। ये चेक करें, यहाँ पे इसने स्केल बार दे दी है और यहाँ पे आप मैनुअल फिल कर सकते हैं कलर को लाइक दिस, और आप कलर्स के डिफरेंट नेम्स रख सकते हैं। सो यहाँ पे स्केल फिल ब्रूअर, ये हमारे पास एक कमांड है, इसको हम यूज़ करते हैं। कॉपी करता हूँ मैं, मैं यहाँ पे थीम के बाद प्लस लगा के एंटर डाल के इसको रन करता हूँ। लेट्स सी हमारे पास क्या होता है, ये चेक करें, कलर पैलेट सारी की सारी चेंज हो गई है।
ठीक है, एक लाइन ऑफ कोड से। ये वहाँ पे काम मैनुअली करना पड़ रहा था, मैं ड्रैग एंड ड्रॉप के साथ, यहाँ पे ऐसे हो गया। और मैं कोई भी चीज़ याद करके या मुझे याद नहीं है जिससे मैं कर रहा हूँ, and you don't need to do as well, मैं कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ, सिंपल। लेकिन वो, वो कोडिंग मेरे माइंड में है कि कैसे होनी है ये चीज़ें। So you need to learn the basic, याद करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। इसकी एक और तरीकाकार मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे देखिएगा कि हमारे पास डार्क टू कलर जो है उसकी बेस पे मैंने इसे चेंज कर दिया, but what if I need some other colours, here you go. सिर्फ और सिर्फ ये नेम चेंज करें, मैं रेड्स करता हूँ, देखिएगा क्या होता है, रेड्स से क्या होता है। मैंने सिर्फ यहाँ पे लिखना है रेड्स, लेट्स सी, स्पेलिंग ठीक नहीं है मेरे, आर कैपिटल है, देखा मज़ा, वरना इसी चीज़ों पे हम काफ़ी दिन बैठे रहेंगे। ये हो गया रेड्स। अब मुझे पता है कि मैं ये, ये वाले कलर नहीं यूज़ कर सकता, क्यों? क्योंकि ये कलर रैंप के लिए होते हैं, यानी कि फेड से डार्क, लाइट से डार्क। मुझे चाहिए मल्टीपल कलर्स, उसके लिए सेट वन ये वाला सही है, तो मैं एक्सेंट यूज़ करता हूँ, A accent A double C E N T, control enter, and here you have the plot. So आपको जैसे कलर्स पसंद है you can choose those colour palette, those colour palettes. And ये वही कलर पैलेट है कलर ब्रूअर वाली जो हमने स्टार्ट में इंस्टॉल की थी, आपको याद होगा, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, इसी को पेयर्ड कर देता हूँ, paired, P A I R D, P A I R E D, paired, and here you go, one of the nicest plots I would say, ठीक है। और ये हर प्लॉट में ये कलर पैलेट काम करेगी। You just need to know one thing कि आपका कॉन्टिन्यूस स्केल है यानी कि न्यूमेरिक डेटा है, तो आप ये वाला यूज़ करेंगे कलर रैंप। अगर हीट मैप है जिसमें ज़ीरो है, लेफ्ट पे है वैल्यू और राइट पे है, तो आप ये वाला कलर रैंप यूज़ करेंगे, कलर पैलेट्स। अगर आपका categorical data, then you will use this colour palettes. क्यों? क्योंकि कैटेगोरिकल डेटा में आपको डिफरेंट कलर्स चाहिए, कॉन्टिन्यूस में एक ही कलर का डार्क एंड लाइटर चाहिए, एंड यहाँ पे आपको तीन कलर चाहिए, ज़ीरो पे लाइट, राइट पे डार्क, लेफ्ट पे डार्क, ठीक है। And this is how it works, simple. आप इसमें से कोई भी चीज़ यूज़ करें, इट विल वर्क। और यूजुअली आपके कलर पैलेट कुछ इस तरीके से बन जाते हैं। अब मैं चाहता हूँ कि यार ये प्लॉट कमाल बन गया and I am fine with it, I want to export this plot, but मेरा एक और काम है कि मैं इस प्लॉट को एक्सपोर्ट करने से पहले मैं चाहता हूँ ये जो मेरे पास कलर्स हैं मैं इनको मैनुअली सेट करूँ। तो आप ये वाली कमांड यूज़ करेंगे, कॉपी करेंगे इसे, ठीक है। इसको मैं कर देता हूँ कमेंट आउट, राइट, मज़ा देखिएगा। एंड यहाँ पे मैं प्लस लगाता हूँ, पेस्ट करता हूँ। अब आपको पता है कि आपके पास एक दो तीन चार पाँच छः सात वैल्यूज़ होनी चाहिए, यहाँ पे हैं तीन। अब देखिएगा क्या होना है, कंट्रोल एंटर, वो कह रहा है कि सेवन चाहिए, तीन प्रोवाइडेड है। So you need to provide other colours. मैं यहाँ पे कोई भी कलर्स लिख देता हूँ, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ रेड, यहाँ पे लिख देता हूँ ब्लू, यहाँ पे लिख देता हूँ ग्रीन, यहाँ पे लिख देता हूँ टील या ऑरेंज।
ऑरेंज। मैं कंट्रोल एंटर करता हूँ एंड हेयर यू गो। अपनी मर्जी के कलर्स ऐड कर लें, ठीक है। अगर आपको लगता है किसी पब्लिकेशन में कमाल के कलर्स हैं, सिंपली उसका हेक्स कोड भी आप ले सकते हैं। ये तो मैंने नेम्स लिखे हैं ना, अब मैं आपको हेक्स कोड्स की बात बताता हूँ। हेक्स कोड्स क्या होते हैं? अगर मैं यहाँ पे हेक्स कोड्स ऑफ कलर्स यहाँ पे जाऊँ, I can go to this H T M L colour codes और यहाँ पे जो मेरी मर्जी का कलर है वो मैं ले लूँगा। मुझे ये वाला कलर चाहिए, टील कलर, तो इसका हेक्स कोड है ये वाला, ठीक है। मैंने इस पर डबल क्लिक किया, कॉपी किया, I will go back here और मैं रेड की बजाय हैश टैग लगा के वो कलर का कोड पेस्ट कर देता हूँ and this become teal colour. अगर मैं एंड पे वैल्यू चेंज करूँगा, कलर की टोन चेंज हो जाएगी। देखिएगा, देखिएगा, मैं अगर सी से डी वन करता हूँ, कलर की टोन चेंज हो रही है। और ये मज़ा कोडिंग के अंदर ही है, you can not have the same kind of thing anywhere else. For example मुझे ये वाला चाहिए, मैं यहाँ से हेक्स कोड कॉपी करता हूँ, गो बैक, पेस्ट हियर। आपको हैश टैग खुद से लगाना पड़ता है अक्सर औकात, एंड हेयर यू गो। चेक करें, हो गया कलर चेंज। एक और मज़े की बात बताऊँ, एक और मज़े की बात आपको बताता हूँ। There are some tools where you can just hover and it will give you the hex code. उनको बोलते हैं कलर पिकर, कलर पिकर। और ये क्रोम के अंदर भी मौजूद होती है, एक एक्सटेंशन है, add to Chrome, add to extension, and यहाँ पे जाने के बाद ये मेरे पास कलर पिकर आ गया। मैं इसको पिन कर लेता हूँ and now you will see मुझे ये वाला कलर पसंद है। फॉर एग्जाम्पल मैं इस पर क्लिक करूँगा, क्लिक करने के बाद you will see different kind of things here. For example मैंने क्लिक किया, ये मेरे पास आ गया। अब मैं यहाँ से क्या करूँगा, I can choose different kind of colours from here, ठीक है। और अगर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, let's see, not like that, colour picker, यहाँ से, and let's see, it's not working light, we just need to check. ये आ गया एफ एफ, ये बल्कि हेक्स कोड दे रहा है, it's not like really colour picker, it should be like that. Pop out separate window, standalone application, let's see. Okay, that's a different thing. So I will do, there's the eyedropper, color eyedropper, that, that was my bad. Eyedropper हमने लेना था, मैंने कलर पिकर ले लिया, दैट्स ऑल्सो फाइन क्योंकि हमें हेक्स कोड पे जाने की ज़रूरत नहीं है। अब आई ड्रॉपर को यूज़ करते हैं। सो मैं यहाँ पे आई ड्रॉपर को ले आता हूँ, ठीक है। मैंने आई ड्रॉपर को यहाँ से क्लिक किया and sorry, why is it not working? Dropper pick, yes, now it's working. इस पे क्लिक करके Yes, now it's working. Look, आपके राइट साइड पे, लेफ्ट साइड पे एक छोटा सा डब्बा आ रहा है, ग्रीन या जो चेंज हो रहा है, ठीक है। जैसे मैं उस पर क्लिक करके इस पर क्लिक करूंगा, यहाँ पे कलर की टोन आ जाएगी and I can copy the hex code from here. सही है। सो इस तरीके से आप कलर पिकर कर सकते हैं। एक और सॉफ्टवेयर है विंडोज़ का है, पावर टॉयज़ के नाम से, power toys Microsoft and colour picker. ये आप अगर इंस्टॉल कर लेते हैं पावर टॉयज़ तो आपके पास ऑटोमेटिकली आपके सिस्टम में ही कलर पिकर की यूटिलिटी आ जाएगी, यानी कि कोई भी तस्वीर ओपन करो उसका कलर आप कोड ले सकते हैं, ठीक है। और उस कोड को आप यहाँ पे लगाएंगे and then it will be easier for you, ठीक है जी। इस तरीके से आपका कलर आ गया। अब मैं क्या करता हूँ, इसको प्लॉट को हाई क्वालिटी में सेव करना है, मैं प्लस लगाता हूँ इसके एंड पे, नीचे आ जाता हूँ, जी जी सेव, और जी जी सेव करने के बाद यहाँ पे अब मैं फाइल का नाम दूंगा जिसको सेव करना है। ऑफ कोर्स यही फाइल है जो मेरे पास है, मैं इसी को सेव करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ से for example plot dot P N G, ठीक है, और इसको कॉमा लगाता हूँ। अब मैं यहाँ पे डिफरेंट अदर चीज़ दे सकता हूँ। फॉर एग्जांपल मैं स्केल दे सकता हूँ। स्केल अगर मैं वन रखता हूँ that means highest quality, two three वो भी हाईएस्ट क्वालिटी होते हैं। देन मैं हाइट दे देता हूँ, H I G H T, height is equal to for example eight comma width is equal to for example six, and then I will try to run this, and sometimes it gives you error but usually plot is there, ठीक है। ये आपका हाईएस्ट क्वालिटी का प्लॉट आ गया, ठीक है। You can also put D P Is here. ये है वो कमांड जो अक्सर जर्नल्स रिक्वायर करते हैं कि कितनी डी पी आई का प्लॉट है, डॉट्स पर इंच। तीन सौ है तो हाईएस्ट क्वालिटी है, ये चेक करें सेवेंटी नाइन होगी। अगर मैं इसको छः सौ करता हूँ, दिस इज़ वन नाइन्टी, डबल हो गई है। ये हाईएस्ट पॉसिबल क्वालिटी है एंड यू सी साइज़ भी बड़ा हो गया ऑटोमेटिकली। सो आपने तीन सौ तक इसकी वैल्यू रखनी है, अपने प्लॉट का साइज़ आप चेंज कर सकते हैं, यहाँ पे आप नेम देंगे, ठीक है। And this is how you can save. And of course I would not recommend कि आप सेम फोल्डर के अंदर प्लॉट सेव करें, you need to create a new folder. यहाँ पे एक फोल्डर मैं करता हूँ, इसका नाम दे देता हूँ प्लॉट्स, ठीक है। इस फोल्डर के अंदर हम सेव करेंगे, so I will write plots slash zero one and enter, and you will have plot here, ठीक है। This is how it will work. अब ये जो मेरे पास इतनी एरर्स आ रही हैं, इसकी रीज़न भला क्या है? इसकी रीज़न ये है कि यूजुअली आप प्लॉट को एक ऑब्जेक्ट के अंदर सेव करते हैं and then you save that plot separately. कैसे? मैं इसी कमांड को कट करता हूँ, यहाँ तक जितना मेरा प्लॉट बन गया है दिस वन, इसको मैं पी वन करके एक ऑब्जेक्ट में सेव कर लेता हूँ लाइक दिस। ये मेरे पास ऑब्जेक्ट आ गया, ठीक है। अब मैं इसको जी जी सेव की कमांड से सेव करूंगा something like this, and here you go. अब आपके पास क्या है, file name must be a single string not a G G string object. Let's see, ये हमारे पास आ गया प्लॉट And let's see, okay, so यहाँ पे जी जी सेव जो है इसको रन करके G G save control enter and here we go. File name है, फिर प्लॉट आएगा, बाद में प्लॉट आना है फाइल नेम के। तो यहाँ पे मैं plot is equal to P one लिख के इसे रन करता हूँ and now you don't have any errors. ठीक है, सिंपल। तो ये एरर इस वजह से आ रही थी। अब आपके पास ये जो प्लॉट आया अब एरर नहीं आएगी। So that was the mistake. जब हम यहाँ पे करते हैं काम करेगी लेकिन वो एरर देगी because we are using from the same command the same plot. लेकिन आप अगर सेपरेट करना चाहिए you can do it like this. This is how you can create highest quality possible plots and save them for your publication. और ये सिंपली प्लॉट PNG में सेव नहीं करता, it also save the plots in SVGs. जैसे मैं यहाँ पे करता हूँ सेम इसी चीज़ को कॉपी किया, यहाँ पे पेस्ट किया, प्लॉट्स डॉट एस वी जी, आपने सिर्फ एक्सटेंशन चेंज करनी है, ठीक है, and then everything will remain same. Let's run this and there is no package called S V lite. हमने इसको इंस्टॉल करना है, तो मैं यहीं पे इसे इंस्टॉल करता हूँ ताकि हमें पता रहे कि ये इसके लिए इंस्टॉल पैकेजेस एस वी जी लाइट, इसको हमने इन्वर्टेड कोमा में रख के इंस्टॉल करना है बिकॉज एस वी जी लाइट एक पैकेज है जो एस वी जी के अंदर चीज़ों को सेव करता है इन योर सिस्टम, ठीक है। सो मैं इसे लाइब्रेरी करता हूँ, लाइब्रेरी करने के बाद एस वी जी लाइट लिखते हैं and we will run this and we will run this and we have SVG plot here. Within few seconds we have the best possible quality plot. और ये वाला प्लॉट क्यों इंपॉर्टेंट है? अगर आप इस SVG plot को, ऑफ कोर्स आपको एक्सटेंशंस का पता होना चाहिए, then you will see that. तो मैं यहाँ पे डिटेल्स में ले लेता हूँ। ये PNG फाइल है, ये क्रोम में खुलेगी अभी फ़िलहाल क्योंकि मेरे पास SVG software install नहीं है इन द सिस्टम। लेकिन अगर आप inkscape इंस्टॉल करेंगे this will be the highest possible quality of the plot. और मैं अभी आपको ये भी करके दिखाने वाला हूँ क्यों, क्योंकि अक्सर औकात आप अपने प्लॉट्स को खुद मैनेज करना है, ज़रूरी समझें, बजाय इसके कि आप किसी और से करें। तो ये प्लॉट्स, ये मेरे पास inkscape आ गया, डाउनलोड पे जाता हूँ, करंट स्टेबल वर्जन में लेता हूँ, क्लिक करता हूँ and then and best download site all platform M S I, click here. ये मेरे पास होपफुली डाउनलोड स्टार्ट कर देगा। Here it's downloaded and inkscape dot com एक सौ छत्तीस एम बी की विद इन अ सेकेंड मेरे पास डाउनलोड होगी because now I have a nice internet speed. मैं इसे next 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 install करके इंस्टॉल कर लूँगा। एंड ऑफ कोर्स क्योंकि ये ओपन सोर्स है इस वजह से इनका कोई uh, मसला नहीं होता, डोंट वरी अबाउट दैट। ये सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होगा and then you will see कि मैं जितना मर्जी जूम कर लूँगा ना तस्वीर को, वो तस्वीर या इमेज फटेगी नहीं, पिक्सलेटेड नहीं होगी।
ठीक है, you will see that now. So installation के फ़ौरन बाद you will see inkscape open होगा। Then I will right click on this plot जो SVG का है, and then I will open that into Inkscape, right, like this. Hopefully it will show up here. Yes, vector graphic editor है, इसको मैं ऑलवेज ओपन रखूँगा। अब you see icon change हो गया, ये बेसिक विंडोज़ के काम है, तो अक्सर औकात लोग परेशान हो जाते हैं कि हो की रहा है। सो फर्स्ट टाइम ये थोड़ा सा टाइम लेता है inkscape ओपन होने में, and later on it will be fine. Inkscape एक हैवी सॉफ्टवेयर है, ये अडोबी इलस्ट्रेटर की तरह ही काम करता है। आप सेम फाइल को अडोबी इलस्ट्रेटर में भी ओपन कर सकते हैं। अब देखिएगा जो मैं बात आपको बताने वाला था वो ये थी, यहाँ पे मेरे पास inkscape में ये चेक करें कितना जूम इन किया मैंने, क्वालिटी वही है, लुक क्वालिटी चेंज नहीं हुई, ये चेक करें, ये मैंने बी के बिल्कुल पास आ गया हूँ, क्वालिटी चेंज नहीं हुई। मैं जूम इन करता हूँ, जूम आउट करता हूँ, it doesn't change. And then the best part is if you choose any tool from the left side, I will just have a look on this text document, I can edit this text. ये जो टेक्स्ट आ रहा है इसको मैं एडिट कर सकता हूँ। ये है वो चीज़ जो अक्सर लोगों को नहीं पता होता। And believe me, this is one of the best thing about Inkscape. और यही नहीं, अगर आपको inkscape और अच्छे तरीके से आता है, you can also change the colours of each bar. Just click, right click, ungroup यहाँ से, and you have each group separately. इसका कलर चेंज करना है, ये लें, ये लें। सो SVG इस वजह से ज़रूरी है कि आपको अगर later on colour blind friendly colours चाहिए, you can do that. Of course आपको यहाँ पे भी चेंज करना पड़ेगा, राइट साइड पे भी। So you just group two things together and then you change the colour, ठीक है। And this is how it works, very simple, very easy. And then you can also export your plot. कैसे करना है, कंट्रोल शिफ्ट ई दबाएँ। ओके, सो एक्सपोर्ट कैसे करना है, आप ये सारे प्लॉट को सिलेक्ट करें, कंट्रोल शिफ्ट ई दबाएँ, आपके पास एक्सपोर्ट की विंडो आ जाएगी। ये यहाँ पे भी आ जाएगी, फाइल एंड देन एक्सपोर्ट, ठीक है। दबाने से ही आ गए। And then you will select this selection, यानी कि जितना आपने सेलेक्ट किया है वो। यहाँ पे आप डी पी आईज अपने सेव कर लें, 300 है, और ये विड्थ एंड हाइट है जो आप तस्वीर बना रहे हैं, जहाँ पे सेव करनी है वो वहाँ पे सेव कर लें। मैं यहाँ से चूज़ करके प्लॉट्स के अंदर ही सेव करता हूँ और इसको मैं बोलता हूँ समथिंग लाइक जो भी मैं नाम देना चाहूँ। तो ये मेरी PNG फाइल है, ठीक है। आप PNG, JPEG, PDF हर एक फाइल में सेव कर सकते हैं जो भी जर्नल की रिक्वायरमेंट है। And usually P G, PNG portable graphic network is the best. Rect one के नाम से मैं इसे सेव कर रहा हूँ। You can also change the name here. मैं यहाँ से इसको नेम को चेंज करके लिख देता हूँ and S V G to P N G और प्लॉट। मैं इसको एक्सपोर्ट पे क्लिक करता हूँ and within a second here we go, we will have this plot here.
जो मैंने अभी कलर चेंज करके बनाया, सिंपल। और इसकी क्वालिटी भी हाईएस्ट है क्योंकि हमने एक्सपोर्ट हाईएस्ट क्वालिटी में किया है। D P I is everything, this D P I. अच्छा, इसको 3000 भी नहीं कर देना, बहुत बड़ा साइज हो जाना इमेज का। 300 is a nice, nice spot, 150 is also acceptable, 600 sometimes बहुत बड़े जर्नल्स एक्सेप्ट करते हैं। So this is how P N G will work. अच्छा, कुछ लोग यहाँ से सिर्फ पी डी एफ मांगते हैं, आपने पी डी एफ पे क्लिक करके सेम काम करना है, and here you go, you have P D F. ले वही प्लॉट की पी डी एफ आ गई। क्यों? कुछ जर्नल्स को थोड़ा सा वो, अब वो एक कराची का वर्ड है, अगेन मैं बोलने लगा था, वो थोड़ा सा वो होता है उनको मसला ऐसी चीज़ों का, ठीक है। अब inkscape पे जो प्रैक्टिस करना चाहें go for it, it's one of the best things I would say. और मज़े की बात है, एस वी जी आपका सबसे बेहतरीन नेटवर्क होता है। एंड आपको एक और चीज़ बताऊं, एस वी जी कोडिंग की फाइल होती है, कोड हो रहे होते हैं इसके अंदर, that's why it's a vector graphic. अगर आप इसको पढ़ना चाहें go for it, but I would recommend इस तरीके से आप अच्छे वाले प्लॉट बना सकते हैं, उनको सेव कर सकते हैं, and then you are good to go for your publication. हमेशा एस वी जी में सेव करें। मैं हमेशा दो लाइंस ऑफ कोड लिखता हूँ सेव करने के लिए, पहले P N G, second S V G. क्यों? क्योंकि अक्सर औकात आपके प्रोफेसर साहब कह देते हैं इसके कलर नहीं मज़े के नहीं है, ये कलर चेंज कर दो, ये बोल्ड कर दो, ये इटैलिक कर दो। और कभी कभार आर के अंदर किसी चीज़ को इटैलिसाइज या सुपर या सबस्क्रिप्ट करने के लिए आपको लेटेक्स सीखनी पड़ती है, लाटेक्स जिसे बोला जाता है या लेटेक्स बोला जाता है। सो वो सीखने के बजाय सेव करो, 2 सेकंड के अंदर आप उसको इटैलिसाइज कर लो या सुपरस्क्रिप्ट या सबस्क्रिप्ट कर लो। क्यों आर में पंगे लेने हैं यार, वजह क्या है? मैं खुद पंगे ये लेता रहा हूँ, मैं इस वजह से आपको रोक रहा हूँ। मैंने बिलीव मी दो-दो घंटे सिर्फ इस चीज़ पे लगाए हैं कि टाइटल सुपरस्क्रिप्ट में क्यों नहीं हो रहा। एंड व्हेन आई न्यू कि यार ये इस तरीके से एस वी जी में हो सकता है, मैंने उसके बाद नहीं ये काम किया। जो भी टाइटल आने दो, बाद में चेंज कर लो, ठीक है। This is how you can do that. और एस वी जी के लिए थोड़ी सी सेलिब्रेशन बनती है because it's one of the best thing in, in plotting, और डेटा विजुअलाइजेशन के लिए ये स्किल बहुत अहम है, राइट। समझ आ गया तो please write down in the chat as well कि आपने अभी क्या सीखा। एंड ऑफ कोर्स अगर आप बाद में देख रहे हैं तो write down in the comment section कि how do you feel now about data visualization with highest possible qualities of plots.